Hey everyone, this is Japneet. Welcome back to my channel. Our today's video is all about reading. Reading series की ये नई वीडियो लेके आया हूँ मैं। इसके आगे मेरे पास और भी videos है, बट आज का जो टॉपिक है वो today's topic is most common three mistakes. ये कोई ऐसी वैसी मिस्टेक नहीं जो मैं पहले भी गिनाता था, ये कुछ रियल है, कुछ अलग है और ये सच में सबके साथ हो रही है जो भी ये वीडियो देख रहा है। तो इन इनको कैसे ओवरकम करें उस चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे यहाँ पे। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको मिस्टेक्स बताता हूँ कि कौन कौन सी है और उनको ओवरकम कैसे करना है, राइट। एंड और क्या है कि और कई videos लेके आ रहा हूँ रीडिंग पे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है एंड आप वो ज़रूर देखना। थोड़ा सा टाइम लग जाता है कई बार, बट हाँ, लेकिन क्या है कि ये चीज़ रियल है, ये मैंने भी एक्सपीरियंस किया है और स्टूडेंट्स भी एक्सपीरियंस करते हैं, बट उनको ये नहीं पता कि ओवरकम कैसे करना है इनको, ठीक है। तो आज की वीडियो में ये तीन मिस्टेक्स के बारे में डिस्कस करेंगे दैट जो बहुत ज़्यादा कॉमन है, स्टूडेंट्स एक्चुअली करते हैं। तो let's get started and here is the first one. सबसे पहली मिस्टेक क्या है, अगर मैं आपको बोलूँ वाटर बॉटल, आपके माइंड में क्या आएगा? ये, राइट। आपके माइंड में मतलब ठीक है वाटर बॉटल आप रोज़ देखते हो, ठीक है, देखो यार ये चीज़ उससे रिलेटेड है। मैं पहले बताता हूँ, एग्जाम्पल मैं देता हूँ बहुत बढ़िया वाली, तो ये वही एग्जाम्पल है, बताता हूँ बाद में कैसे रिलेट करती है। वाटर बॉटल रोज़ यूज़ करते हो, पानी पीते हो उससे, आपके माइंड में ये चीज़ है, आपने कितनी बार देखी है, मतलब क्या है जब मैं बोलता हूँ आपके माइंड में ये चीज़ आ जाती है, ठीक है। तो सबसे बड़ी मिस्टेक मिस्टेक स्टूडेंट्स पता क्या करते हैं, पैसेज स्टार्ट करते हैं पढ़ना, फर्स्ट पैराग्राफ पढ़ लिया, सेकंड पैराग्राफ पढ़ लिया, थर्ड पढ़ लिया, फोर्थ पढ़ लिया। जब फोर्थ या फिफ्थ पे आते हैं तो वो भूल जाते हैं कि फर्स्ट वाले पैराग्राफ में किस चीज़ की बात की गई थी, मतलब उसका निचोड़, फर्स्ट जो अपना पैराग्राफ था उसमें क्या जो था निचोड़ था, कॉन्टेक्स्ट क्या था, मतलब मेन चीज़ उसमें क्या थी, किस चीज़ की बात की गई है। मीन्स मैं आपको सीधी सीधी भाषा में बोलता हूँ कि अगर यानी कि आपकी जो कंसंट्रेशन पावर है वो इतनी स्ट्रांग होनी चाहिए, इतनी स्ट्रांग होनी चाहिए कि आप चाहे एक पैसेज के एंड में भी हो, लास्ट वाले पैराग्राफ में भी हो, बट आपको पता होना चाहिए कि फर्स्ट वाले पैराग्राफ में क्या चल रहा है, अगर आपको अच्छा स्कोर चाहिए तो, ठीक है। videos कसम से बहुत हैं, टिप्स बहुत हैं, बट आप करने वाले बनो, ठीक है। मैं बताता रहूँगा, ताली हमेशा दो हाथों से बजती है, ठीक है। तो आप अगर वर्क करोगे फिर ही मेरी टिप्स और ट्रिक्स काम आए। टिप्स एंड ट्रिक्स तो अलग बात है, वो तो काम आएंगी ही आएंगी, बट वो तभी आएंगी अगर आप अगर आप अपना, ठीक है, टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो उस चीज़ में, अगर आप रीडिंग में अपना टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो, अगर आप उसको आ, कुछ मतलब फॉर्मेलिटी नहीं समझ रहे, उसको उस पर ट्राई कर रहे हो कि हाँ यार जी जान लगा के उसको सॉल्व कर रहे हो, ठीक है। अपना कंसंट्रेशन लेवल बढ़ाओ। जैसे न्यूज़पेपर रीड करते हैं, न्यूज़पेपर ठीक है, कई स्टूडेंट्स पूछते हैं कि कैसे रीड करना है न्यूज़पेपर, तो भैया ऐसे तो बिल्कुल नहीं करना कि पता नहीं लगे एंड तक करके हाँ स्टार्ट कैसे किया था, स्टार्ट में क्या था, ठीक है।
पता होना चाहिए एंड तक कि स्टार्टिंग में क्या चीज़, किस चीज़ के बारे में डिस्कशन, कौन सा टॉपिक मैंने पढ़ा था। तो आपका कंसंट्रेशन लेवल ऐसा होना चाहिए। फॉर्मेलिटी करोगे तो बैंड भी वो फॉर्मेलिटी वाले आएंगे छः साढ़े छः तक। अगर बढ़िया स्कोर चाहिए तो ये चीज़ें फॉलो करनी पड़ेगी, कंसंट्रेशन लेवल बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि आप हमेशा रेगुलर उस चीज़ की प्रैक्टिस करते रहते हो, reading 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 reading, but कभी आप सोचते नहीं कि हाँ इसको इम्प्रूव कैसे कर सके, मतलब क्या मेन चीज़ है, अपनी गलतियों पे आपने कभी वर्क नहीं किया। इस पर भी आऊँगा, ये भी एक मिस्टेक है, मैं बताता हूँ लास्ट में, ठीक है। तो इसके साथ बढ़ते हैं सेकंड मिस्टेक पे। तो आपने कई बार ये चीज़ देखी होगी कि आपको टीचर्स कहते हैं कि अगर कुछ समझ ना आए तो उसको बार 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 पढ़ें। तो ये सिर्फ मेरे कहे पे ये चीज़ मान लो कि जो <clears throat> क्वेश्चन वाला पार्ट होता है, ठीक है, जो क्वेश्चन पार्ट होता है, वो जो क्वेश्चंस होते हैं वो बार बार पढ़ो। मतलब जो सेकंड मिस्टेक स्टूडेंट्स करते हैं, फर्स्ट तो मैंने बता दी कि हाँ यार कंसंट्रेशन लेवल नहीं होता उनका, ध्यान इधर उधर होता है, फर्स्ट पैराग्राफ में क्या चल रहा है कुछ नहीं पता होता, ठीक है। सेकंड में मैं ये चीज़ बताता हूँ कि जो क्वेश्चन पार्ट है उस पर वर्क करो, वो चीज़ ध्यान से पढ़ो, इतने ध्यान से पढ़ो कि यार आपको पता हो कि मतलब क्वेश्चन का मीनिंग, यानी कि हम प्रॉपरली नहीं पढ़ते कि हाँ ये चीज़ पूछ क्या रहा है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जब आते हैं स्टूडेंट्स को ऐसे हो जाता हुआ मच जाता कि यार ये क्या चीज़ आ गई। ऑप्शंस प्रॉपरली नहीं पढ़ते तुम, ठीक है, वो ऑप्शंस प्रॉपरली पढ़ो, उन पर ध्यान दो प्रॉपरली। अगर थोड़ा सा टाइम इन्वेस्ट कर दोगे यार, राइटिंग में भी तो यही होता है। राइटिंग में क्या होता है, स्टार्टिंग में आप अपने आइडियाज़ साइड पे लिख देते हो क्योंकि पता है दोबारा नहीं आएंगे। एक बार मुझे चार आइडिया है तो वो चार आइडिया मैं यहाँ पे लिखूंगा, ठीक है ना। दूसरी बार नहीं आएंगे, आपने लिख लिए तो वो क्या है, आप उस पर शीट पे लिख सकते हो। तो वही चीज़ रीडिंग में है। रीडिंग मतलब क्या है, पाँच से सात मिनट आप लगाते हो ना आइडियाज़ लिखने के लिए, तो वही चीज़ आपको रीडिंग में करनी पड़ेगी। रीडिंग में ठीक है चार से पाँच या छः मिनट आप लगाओ क्वेश्चन पार्ट पे, देखो क्या क्वेश्चन क्या कह रहा है, ठीक है, कीवर्ड्स नोट करो, after that move to the paragraph, उसके बाद जो पैसेज है उस पर मूव करो, ठीक है। तो सेकंड मिस्टेक ये है कि आप अपना जो क्वेश्चन पार्ट है वो प्रॉपरली नहीं रीड करते। ट्राई करना ध्यान से, ये शुरू करो, मैं आपको श्योरिटी देता हूँ कि हाँ फ़र्क पड़ेगा। थर्ड मिस्टेक है, ये लास्ट मिस्टेक है जो स्टूडेंट्स करते हैं। मिस्टेक्स वैसे बहुत है, ये लास्ट नहीं है। देखो यार मैं, ठीक है, मैं जस्ट आपको बताऊंगा क्योंकि मुझे एक्सपीरियंस है, मैं स्टूडेंट रहा हूँ, ठीक है, मेरे आगे मेरे फ्रेंड्स जो स्टूडेंट्स हैं उनका भी मुझे पता है, मेरे खुद के स्टूडेंट्स हैं दो तीन साल से जो हैं, तो उनके बारे में मुझे पता है कि किस बंदे को क्या प्रॉब्लम आती है, क्यों आती है, सिनोनिम्स नहीं पता, ये नहीं पता, ग्रामर नहीं पता, क्या नहीं पता, ठीक है ना। मिस्टेक्स तो काफ़ी है, बट हाँ इस वीडियो में ये थर्ड मिस्टेक है जो कि मेन है, जो कि शायद ही आपको पता हो, <clears throat> ठीक है। कभी कभी भी आपने रीडिंग सॉल्व की हो, आपके बाईस तेईस तेईस नंबर आ गए, आपके छः बैंड बन गए, आपने कभी देखा है? आपने कभी भी देखा है कि वो जो बचे हुए जो मार्क्स हैं, जितने भी है सत्रह अठारह मार्क्स, वो कहाँ कटे? यार सत्रह अठारह मार्क्स बहुत होते हैं, वो कहाँ पे कटे? Have you ever seen it? नहीं ना। कभी रिव्यू दिया, कब मतलब रिव्यू मतलब कभी उसको देखा, कभी रिव्यू की है कि यार मेरे इतने मार्क्स मतलब कैसे कट गए?
जो टॉपर्स होते हैं, मैं देखो यार फर्स्ट ऑफ ऑल कंपेयर तो मैं करूँगा नहीं, मैं जस्ट आपको यही बताऊँगा कि हाँ टॉपर्स एक एक नंबर पीछे रोते हैं, आप क्यों नहीं रो सकते, आप क्यों नहीं बन सकते ऐसे? ट्राई करो यार कि हाँ एक एक मार्क्स खींचो, बैंड जितने आएंगे उतना ही फ़ायदा है। छः बैंड पे आप सोचोगे ना अगर मुझे छः ही चाहिए, साढ़े छः ही चाहिए, तो नहीं कुछ होगा, ठीक है। रिक्वा-, वही है, फॉर्मेलिटी है, रिक्वायरमेंट पूरी हो जाएगी आपकी, आप अब्रॉड चले जाओगे, वहाँ जाके शिफ्टिंग, तो उससे ऊपर उठो थोड़ा सा यार। स्कॉलरशिप में भी मिलती है, अगर आपके अच्छा स्कोर आता है वो वैसा ही अच्छा कॉलेज मिलेगा, ठीक है। कुछ छः साढ़े छः वाली ये रिक्वायरमेंट अगर लेके माइंड में चलोगे ना फिर मुश्किल है। बहुत स्टूडेंट्स के आते हैं, मुझे पता है, <clears throat> कोई इशू नहीं है, ठीक है, रिक्वायरमेंट पूरी हो रही है, बट अपना तो यार मैंने खुद बंदे देखे हैं, मेरे खुद के स्टूडेंट्स हैं, तीन महीने दो महीने लगा रहे हैं, मुझे पता है यार फर्स्ट डे पे जो मैं राइटिंग चेक करता हूँ उनकी और आज जो चेक किया है ज़मीन आसमान का फ़र्क फ़र्क है। पहले मिस्टेक्स ढूंढता हूँ, मिस्टेक्स ख़त्म ही नहीं होती थी, अब ढूंढता अभी अभी मिलती नहीं मिस्टेक कभी कभी। मतलब क्या है, ठीक है मेहनत करो, अपना कंसंट्रेशन लेवल जो भी है ये तो बढ़ाना बढ़ाना, बट हाँ अपना दिमाग यूज़ करो कि हाँ यार मेरे इतने मार्क्स कटे तो कटे क्यों, क्योंकि नेक्स्ट टाइम भी ऐसा ही होगा, नेक्स्ट टाइम भी फिर वही रीडिंग सॉल्व करोगे, वही चालीस क्वेश्चन रोज़ सॉल्व करोगे, कुछ नहीं बनेगा, कुछ एक्स्ट्रा करो, ठीक है। वो बंदा कुछ कर रहा है, आप कुछ और करो, कुछ और टेक्निक लगाओ, टेक्निक नहीं तो सिंपली यार टाइम लगाओ, इन्वेस्ट करो। रीडिंग तो टाइम चा, चाहती है आपसे, उस पर टाइम लगाओ, दो तीन घंटे लगाओ, आप पढ़ो न्यूज़पेपर, बट ये ज़रूर <laughs> याद रखना कि हाँ फर्स्ट में क्या चीज़ थी और एंड में क्या है, कहीं भूल मत जाना, right. <clears throat> Sorry, <laughs> this is all about today's video, right? I hope you like it. Please make sure to like and subscribe ज़रूर कर देना यार अगर नए हो तो, क्योंकि मोटिवेशन मिलता है मुझे भी और मैं और ज़्यादा और ज़्यादा मतलब क्या है वर्क करता हूँ चैनल पे, right. Thank you so much and stay tuned for more new videos. Thank you.